हला सुडेंट्स मेरा नाम दॉक्टर करसिंद पुरहीत और आप देखे रहे हमारा यूट्यूब चैनल जहांपर मैं वीडियोज अपलोड करता हूँ फॉर इंजिनिरिंग मैथमेटिक्स बीस सी इसनों अगर आपके सामने बताऊंगा लेंगराजे इंटरपोलेशन फॉर अ बात होती है कि जब भी हमारे पास अनिक्वल इंटरवेल हो और वहां पर हमारे पास कोई पर्टिकुलर वेल्यू पूछे तो यहां पर दो फार्मले यूज होते हैं एक होता है लेंगराजे एक होता है न्यूटन डिवाइडे डिफरेंस आज वाली क्लास के अंदर मैं ले तुसरुण अगर हमारे पास कोई भी वेल्यू दे ऄर जीसे आपके सामेरे भिलको फसके हमारे पास यहां इसकЬ करोस्पन निंगं फेपन पर पर प्टिकुलर कोई भी वेली आप से और पूछे लिए तो कैसे निकाल आपके छोड़ा से एक्जम्पल लेता हूं कि माली जो हमारे पास यह अरा यह X दे रिखा और यह FX दे रिखा है यहाँ पर 2 दे रिखा है, यहाँ पर 5 दे रिखा है, यहाँ पर 9 दे रिखा है और यहाँ पर 11 दे रिखा इसके corresponding यह 100 देदी, इसकी वेलिए 111 देदी, इसकी वेलिए 117 देदी और यह मारे पास 125 दिए और आप से पूझे कि what is the value of F10 भी यह 10 पे इसकी value क्या होगी तो आप देख रहे हुए यह अनिक्वल इंट्रेवल है यहाँ पर हमारे पास 3 का difference हा रहा है चार का difference हा रहा है फिर सुन यहाँ पर आपश दो का difference हा रहा है तो यहाँ पर हम कोशिश करते इसे मैं आपके सामने question के थुरू ही समझाता हूँ इस question से ही हम formula को learn करने की कोशिश करेंगे इसन जब भी हमारे पास कोई भी question आया था इसको x0, x1, x2, x3, x4 इसके corresponding ही हमारे पास fx0, fx1, fx2 and fx3 and यह हमारे पास क्या जाएगा fx4 हमें क्या बोल रहा है f5 की value निकाल लिए तो हम क्या करेंगे, हमें f5 की value पूछ रहा है सबसे बहुत हम यहाँ पर formula लिखेंगे fx is equal to, आपको क्या करना है जब इसके formula को याद नहीं करना आप इसको चुपाओ, यहाँ पर 1 को चुपाओ इसके जगा 1 रख दो 1-2, 1-3 and 1-4 and 1-7 into यह इसकी value यहाँ पर आपको चुपाओ प्लस नेक्स हमारे पास यहाँ पर जो value आएगी वो क्या हैगी, अब हम यहाँ पर 2 को चुपाओंगे यहाँ आएगा x-1 x-3 x-4 x-7 divided by किसको चुपाओंगे 2 को चुपाओंगे 2-3, 2-4 2-7 into यहाँ पर जो value आएगी वो मारे पास कहाएगी यहाँ पर एक और लिख देता है अब हम क्या करेंगे, 3 को चुपाओंगे x-1, x-2 x-4 x-7 divided by जहाँ पर भी हमने x वहाँ पर हम क्या रख देंगे 3 रख देंगे तो बटा यहाँ आएगा 3-1 3-2 3-4 3-7 into इसके corresponding value यहाँ पर कहाँ जाएगी 8 प्लस बटा हम क्या करेंगे आप 4 को चुपाएगे तो यहाँ आएगा x-1 x-2 x-3 x-7 divided by बटा है जिसको चुपाया वो यहाँ रख देंगे बटा 4 को चुपाया तो 4-1 है ना एन 4-2 4-3 4-7 हना इंटो हमारे पास इसके corresponding वह लिख देंगे 16 वह लिख देंगे प्लस मिटाब हम क्या करेंगे वापेश अब हम 7 को चुपायेंगे तो यहाँ पर हमारे पास क्या आएगा यहाँ आएगा x-1 x-2 x-3 x-4 divided by 7-1 7-2 7-3 and 7-4 तो यहाँ पर हमारे पास यह 128 अब यहाँ किसकी वेलियो निकालने है हमें f5 की वेलियो निकालने है तो हम क्या करेंगे वह यहाँ पर भी x-5 यहाँ पर भी x आप पर 5 रख़ता है यहाँ पर भी x-5 रख़ता है 5 मेंसे 2 गया तो सुनिये 3 5 मेंसे 3 गया तो सुनिये 2 तो 5 मेंसे 4 गया तो 1 5 रख गंद यहाँ आएगा minus का 2 and divided by इसवन यह difference तो हमारे पास minus 1 आ रहा है यह हमारे पास minus 2 आ रहा है इसवन यह हमारे पास minus का 3 आ रहा है यह हमारे पास minus का 6 आ रहा into 2 जाएगा, right? plus, बाटा, यहाँ पर हम 5 राखेंगे next इस x के जगा 5 राखेंगे, तो बाटा, 5 में से 1 गया तो 4 then यह आएगा 5 में से 3 गया तो 2 है ना, यहाँ रखेंगे तो इसवन यह आएगा 1 then यहाँ रखेंगे तो minus का 2 divided by यह आएगा हमारे पास 1 यह आएगा हमारे पास minus 1 यह आएगा हमारे पास minus 2 यह आएगा हमारे पास minus का 4 into 4 आ जाएगा, है ना, plus सभर एकिए तो 5हारेम यहां पर लुट फटीनीए मैं वह पर नहीं हमारे सब्सक्राया आएगा ब्लस बैटा दा भी यहां पे हम रखेंगे एक्स की वेली 5 तो 5 में से 5 गया तो सुनिया आएगा 4 धेन या वाइगा अमारे पास 3 धेन या पास 2 अनल और या हमारे पास आएगा 5 में से 7 गया तो यहां पास यहां पे का जाएगा सुन-2 हाजाएगा तो यहां पास यहां पे रखेंगे तो यह आएग makeup 3 यह 25 टू आंघ एक हम या 3, 16 चाहएगा, प्लस में चाहल। थो, यहां पर भी एक मां पे हम 5 आएंगे हम था一点 ठीकicky करते पास सब्सक्राइगा जाए सब्सक्तर में त्रिक समदाने की कोशिश कर रहा हु, यहां पर total minus कितने आरे, एक, दो, तीन, चार और, पांच minus और यह minus आरे, मतललु, यह minus आरे गा, मानUS आजएगा, अब cancel कर लो, 3 और 2 से 3 और 2 cancel हो گए, यह मारे पास cancel हो गा, तो 3, तो सुन यहां से मारे पास इसकी वेलिए 2 by 3 आ जाएगा यहां माइनस करें, 1, 2, 3, 4, 4 माइनस है, मतलब प्लस हो जाएगा, यहां से मारे पास क्या से क्या से कैंसल हो रदेगा, एक तो 2 से 2 कैंसल हो गया, 4 दूना 8, 32 अपोन यहां पर क्या आएगा, 5 हा जाएगा, यहां minus count करो, एक, दो, तीन minus होरा है, मतलब minus आ जाएगा, बटा 4 और 2 से 4 और 2 cancel, भईया 8 तीज चोबीस हो जाएगा, यहां minus count करो, बटा minus minus plus हो रहा है, अब यहां पर देखो कौन cancel हो रहा है, तीन और 2 से 3 और 2 cancel हो रहा है, यहां से बाकी cancel नहीं हो रहा है, तो 4 दून 8 और 16 सुनिया आएगा हमारे पास 118 by 3, यहां पर हमारे पास सभी plus करेंगा, यहां प्लस हो जाएगा, नेक्स हमारे पास क्या रहा है, 4 3 से 4 3 cancel, यहां से 2 से इसको cancel करेंगे, तो यहार यह हमारे पास 3 आजाएगा, तो सुनिया आएगा 128 अपान 15 आजाएगा, अब इसको calculator से 3.93 इस तरह हम इसको बहुत एजिली कर सकता है, तो नेक्स क्वेशन देखें कैसे करेंगे, यहां इसकी calculation देख सकता है, तो नेक्स क्वेशन बताने से पहले मैं आपको बताना चाहरा हूँ कि अगर आप CSIR, NET, GEET या IDCM exam की ताहरी करें तो हमारी जो बुक्स है, यह बहु देखी है, तो find the value of F6, सबसे हमें 6 की value निकालने है, and also find the value of X for which Fx is maximum और minimum, तो आप से पुचा रहा है कि X कि किस value के लिए जो Fx होगा, वो maximum होगा या फिर minimum होगा, तो कुल मिला कि हमें यहां पहले polynomial निकालनी पड़ेगे, देखो यह कैसे करेंगे, यह हमारे पास X है और य X की जो value यह अंदर वाली है, 1, 2, 7, and 8, इसे corresponding values देखी 4, 5, 5, and 4 देखा है, अब मैं आपको बताया है, पर भी formula कैसे लिखता है, formula लिखने की जरूत है, यह समझने की जरूत है, सबसे हम Fx लिखा लेगे, तो यहां पर इसको चुपाएंगे, 1 को चुपाएंगे, तो यह आ 8 into 4 हो जाएगा, प्लस, यहां पर हमारे पास वापिस के आएगा, अब इस 2 को चुपाएंगे, तो यहार यह हमारे पास आएगा, X-1, X-7, X-8, and then उसके बाद यहां पर हमारे पास 2-1, 2-7, and 2-8 into 5, यही फार्मुला यही होता है, आप बोलो की जरूत है, चुपाने वाला क्या समझ में नहीं हा रहा है, इस 2 next हमारे पास 7 को चुपाएंगे, तो यहां आएगा, X-1, X-2, X-8, 7 को चुपाएंगे, जहां पर भी X 7 रख देंगे, जिसको चुपाना उसको X की जगर रख देने का है, 7-8 into यहां से हमारे पास इसकी वेली जाएगी, 5 आजाएगे, next, इस 8 को चुपाएंगे, तो यहां आएगा, X-1, X-2, X-7, divided by, हमारे पास यहां पर यहां पर यहां पर 8-1, 8-2, 8-, यहां पर हमारे पास की जाएगा, 7 आजाएगा, into यहां से हमारे पास इसकी वेली जाएगी, 4 आजाएगा, अब हमें क्या करना, फैक्टर करना, तो यहां हमारे पास है, इसमें से common क्या रहा है, एक तो X-7 common आ रहा है, एक X-8 common आ रहा है, इन दोनों common लो, जब इन दोनों common लोंगा, तो यह आएगा, X-7, X-8 common आ रहा है, यहां पर क्या बचाएगा, यहां पर बचाएगा, यहां पर बचाएगा, X-2, into 4, divided by, यहां से हमारे पास श्क्यू लिर बच एक बस आएक तो फाइफ आध पस मार पास कॉमनों निजाए तू Lenna डिगा है तो इक पनिन निकाल दीजिये x-1, x-2, निकाल दिया औधिया, अंधर क्या बचरा बेटा, यह बचरा 5 into x minus 8, divided by बेटा, यहाँ से मारपास 6 आ रहा है, यहाँ से मारपास 5 आ रहा है, है ना, और यहाँ से मारपास minus 1 आ रहा है, and then, यहाँ से मारपास से सुनी आएगा, 4 into x minus 7, divided by, यहां से मरे पास आरा 7, यहां से आरा आरा 6 और यहां से आरा आरा 1, यह हमरे पास value हाजाएगी, नाओ, अशुन हम आगे क्या करेंगे, ज्यान दिजेगा, आगे हमें थोड़ा सा calculation करना पड़ेगा, यहां से मारे पास इसकी जोली आएगी, fx is equal to, यहां से आएगा, x square minus 15x, यह हमारे पास 56, यह हमारे पास value आजाएगी, नाओ, यहां देखेंगे, तो 4 और 3 cancel आरा यहां पे, चुकि हमारे पास minus minus 3 बार आरा, तो यह माइनस आएगा, और यहां पे यह 2 बचेगा, तो 2 अंदर multiply कर देता हूँ, तो बटा आएगा, 2x minus 4 divided by हमारे पास यहां पे क्या आएगा, यहां सात्य एककीस आजाएगा, यहां से हमारे पास इसकी value निकल लेंगे, तो 5 से 5 cancel है, यहां मैंस बार आएगा, तो यहां मैंस को लिखूँ हूँ, 42 का यहां पे LCM ले लेंगे, तो बटा यहां यहाएगा, 2 से multiply होगा, तो minus का 4x, इस फिरहाँ पे हमारे पास यहां का आएगा, माइनस माइनस प्लस और इसों यहाँ पर हमारे पास यह आएगा 8 इसों यहाँ पर हम साथ करेंगे तो यह आएगा प्लस का 7X माइनस का 7 इसों यह आएगा पास यहाँ पर इसकी भी लिए आएगी प्लस मैं लिखूंगा इसको तो X स्क्वार माइनस का 3X प्लस का 2 आएगा चलोब यहां यहां भी हम क्या करेंगे 42 का Lc में लेंगे जब 42 का Lc में लेंगे, तो सुन 7 आएगा तो यह आएगा minus का 7x और minus minus plus और सुल यहां पर गजब इसको करेंगे तो यहां ही 2 आएगा तो मारे पास plus का 4x minus का 28 अब हम क्या करेंगे, सुनिए, fx is equal to, यहां पर हमारे पास इसकी विल्य आएगी, x square minus 15x plus 56, सुनिए 42 तो यहां नीचे आजाएगा, and then यहां पर हम solve करेंगे, तो यहां पर 4x में से 7x गया, तो सुनिए हमारे पास बचा 3x, and plus 1, यहां पर इसकी विल्य आजाएगी, plus again, सुनिए हमारे पास इसकी विल्य आएगी, x square minus 3x plus 2 divided by 42 आ रहा है, and then यहां पर इसको solve करेंगे, तो यह हमारे पास आ रहा है, minus 3x, and सुनिए हमारे पास 28 minus का रहा है, and 56 आ रहा है, तो सुनिए हमारे पास यहां पर इसकी विल्य आएगी, वो 28 आ जाएगा, तो इस तरह हम यहां पर इसको करेंगे, अब हम क्या करेंगे, सुनिए हम यहां पर समझने की कोशिश करिए, यह जो 42 है, इसको तो मैं बहान निकाल लेता हूं, अब ध्यान अब जब x square इस 3x से multiply होगा, तो x cube आएगा, और यहां पर हमारे पास x cube आएगा, पर यह माइनस का 3x cube और यह प्लस का 3x cube क्या हो जाएगा, यह चैंसल हो जाएगा, यह आपको समझने की जरूत है, अब इस यह जो x square इस से multiply होगा, तो यहां पर हमारे पास x square common निकालेंग हमारे पास, और जब माइनस 3x, माइनस 3x, अब तो प्लस यहां पर हमारे पास क्या जाएगा, भीया, 9 आजाएगा, तो सुन यह हमारे पास अब की सब x square के coefficient आएगा, अब हम बात करेंगे, सुन x का coefficient की बात करें, तो हमारे पास क्या हैगा, जब माइनस का 15x इस 1 से multiply होगा तो सुन यह हमारे पास आएगा, माइनस का 84, जब यह से multiply होगा, तो माइनस का 6 आएगा, सुन यह हमारे पास x का coefficient आएगा, अब बात करेंगे, सुन constant के बारे में, तो यहां से मारे पास 56 आ रहा है, और सुन यहां से भी मारे पास यह कितना रहा है, सुन 56 ही आएगा, clear है? यहार यहार पास यहार पर इसकी value है जाएगे तो सुन fx is equal to जब इसको calculate करेंगे तो यहार यहार से महार पास इसकी विलिए का minus 7x square तो सुन यहार पास आएगा 63x plus यहार पर महार पास इसकी विलिए 1,1,2 अगर आप देखेंगे तो सुन यहार पर 7 common निकल रहा है तो अगर आप 7 common निकल लेंगे तो सुन यहार पर आएगा 1 by 6 है न साथ से cancel कर देंगे तो यहाएगा minus x square और यहाएगा plus 9x and plus यहार पर पास जब इसको 7 से divide करेंगे तो सुन यहार पास यहार पर क्या जाएगा 16 आज अब आप से पूछा जारे कि what is the value of f6 पहले हम f6 को निप्टा देते है न तो सुन f6 की बात करी जाए तो यहार हमारे पास जो f6 आएगा कुछ नहीं करना है भाईया जहां पर भी हमारे पास यह कि 6 value रख दीजिए तो सुन यहाएगा 1 by 6 and यहां पर हमारे पास इसकी value ऐग minus 36 गया 34 तो सुन यह हमारे पास आएगा 34 upon 6 that is 17 बटा 3 यह हमारे पास यहां पर क्या जाएगा इसकी value आजाएगी अब हमसे पुछा रहे कि what is the maximum or minimum value तो कुछ नहीं करना है इसको y मान लेंगे जब ही maximum minimum की बात करी जाए तो y is equal to यह हमारे पास आएगा 1 by 6 x square plus 9x plus 16 इस सुन x plus 9 is equal to 0 तो यहां से हमारे पास x की value होगी 9 by 2 अब हम देखेंगे इसका double order derivative क्या आएगा सुन y double dash की बात करेंगे तो सुन यह आएगा minus 2 by 6 which is less than 0 इसका मतब इस point पर यह जो function होगा y यह मारे पास क्या होगा maximize करेगा right मतब x is equal to 9 by 2 पे y जो होगा वो मारे पास क्या करेगा maximize तो हमें पुछा दर है कि what is the maximum value of this तो कुछ नहीं करना है यह जो भी हमारे पास answer आए इसके अंदर आप क्या करिए जो भी हमारे पास answer आए इसके अंदर x की जगा हमारे पस यहां पर क्या रख देंगे ना बेटा यहां पर जहां पर भी x है वहां पर हमारे पास आ रहे है तो y है है हमारे पास this is y तो इसके तर जहाँ पर भी x आपर 9 by 2 रखेंगे तो यह हमारे पास भी लिएगी 1 by 6 और यह आएगा हमारे पास minus का 81 by 4 प्लस यहाँ पर आएगा हमारे पास 81 by 2 प्लस का 16 और इसको simplify करेंगे तो हमाँ जो answer आएगा वो 6.041 यह हमारे पास यहाँ पर क्या हैगी इसकी maximum value आएगी तो इस तरह से इस question को बहुत इजी लिए आप solve कर सकते है सुनियार यह question comment box के लिए उसको solve करने में आपको किता time लगा प्लीज कमेंट करके ज़रू बताइए इस type के और भी वीडियो से अगर आप numeric classes के देखना चाहरे है पूरी के पूरी प्लेलिस्ट आपको यहाँ जाके मिल जाएगी अगर आप CSIR, NET, GATE या IDGM exam की तैहरी करना चाहरे है अपना journal attitude बहतर बनाना चाहरे है उसकी वीडियो से आप यहाँ जाके देख सकते हैं और यहाँ जाके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, thank you, bye bye